नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि वीडियो के अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। कैसा जाने वाला है मिथुन राशि वालों के लिए दिसंबर का माह, यानी 2022 का आखिरी माह कैसा जाने वाला है मिथुन राशि के लिए, तो चलिए जानते हैं। मिथुन राशि के जातकों के लिए साल का आखिरी महीना मिला जुला साबित होगा। दिसंबर महीने की शुरुआत में आपको घर और बाहर दोनों जगह सभी लोगों का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। बॉस की कृपा बरसेगी और आपका प्रमोशन भी हो सकता है, क्योंकि प्रमोशन के योग बन रहे हैं। ये समय परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी से जुटे लोगों के लिए भी बहुत शुभ साबित होने वाला है। लंबे समय से मनचाहे जगह पर ट्रांसफ़र की जो कामना थी आपकी, वो भी पूरी होने के आसार दिख रहे हैं। जो लोग अपने व्यापार में विस्तार करना चाहते हैं उनके लिए इस समय बहुत ही शुभ रहने वाला है। इस दौरान नई दुकान या नया कारोबार शुरू करने के लिए योग बनेंगे। हालांकि आपको ऐसा करते समय अपने शुभचिंतकों की सलाह ज़रूर लेनी पड़ेगी। दिसंबर महीने के दूसरे सप्ताह में परिवार के साथ अचानक से छोटी या लंबी दूरी यात्रा पे आप जा सकते हैं, क्योंकि इसके योग बन रहे हैं। यात्रा सुखद एवं मनोरंजक होने वाली है। महीने के मध्य का समय थोड़ा आपके लिए चुनौतीपूर्ण रह सकता है। इस दौरान आपको काम के क्षेत्रों में कुछ मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। विरोधी आपके काम में अड़चने डालने की कोशिश करेंगे, आप लेकिन उसमें से बाहर निकल आएंगे। इस दौरान आपको अपने सीनियर से कम सहयोग मिल सकता है। ऐसे में आपको हमेशा यही अनुभव होगा कि आपके कामों की अपेक्षा की जा रही है। हालांकि ये स्थिति लंबे समय तक नहीं रहेगी, इसलिए आप अपने काम को धैर्य के साथ बेहतर तरीके से करते रहिए। व्यवसाय से जुड़े लोगों को इस दौरान धन के लेन देन में विशेष सावधानी बरतने की ज़रूरत है, वरना आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। किसी जोखिम भरी योजना या व्यवसाय में पैसा लगाने से बचें। इस महीने प्रेम संबंध में कोई भी बड़ा कदम उठाने से पहले आपको दस बार सोचने की आवश्यकता है, वरना बाद में पछताना पड़ सकता है। दाम्पत्य जीवन में छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार चलती रहेगी। संतान के साथ भी वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। तो ये था कैसा रहने वाला है दिसंबर माह 2022 इस राशि के लिए, यानी मिथुन राशि के लिए। अब कोई उपाय जान लेते हैं कि जिसको करने से इसे बहुत ही बेहतर बनाया जा सकता है। तो आपको क्या करना है, रोज़ाना गणपति जी को दुर्वा चढ़ाए, चाहे अपने घर में चढ़ाए, चाहे आप मंदिर में जाके चढ़ाए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, शेयर करें। मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय माता दी।